ये आकाशवानी है COVID-19 विशेश कारिक्रम के अंतरगत प्रस्तुत है कोरोना वाइरस संक्रमन की वर्तमान इस्थिति पर चर्चा जिसे प्रस्तुत कर रही है आकाशवानी समवादाता प्रियंत का अरोडा इस कारिक्रम में आमंतरित स्वास से विशेशग्य है डॉक्टर अवधेश शर्मा वैसे ही महीन और मुलायम है रास्ते की धूल पाउं पढ़ते ही उठती है जैसे चौक कर पूछती हो भाईया कहां रहे इतने दिन जी हाँ इतने दिन घरों में रहने के बाद अब फिर उन्हीं रास्तों से गुजरना है कोरोना की वजह से पुराने रास्तों को गलियों को तो नहीं बदल सकते हां लेकिन उन पर सावधानी से जरूर चल सकते हैं लॉकडाउन खुलने के साथ बस इन्हीं सावधानियों को याद रखना है नमस्कार, कोरोना पर विशेश कारिक्रम में आज मैं हूँ आपके साथ प्रियंका अरोडा और आपके सवालों के जवाब देने के लिए हमारे साथ हैं मनरोग विशेशग यह डॉक्टर अवधेश शर्मा नमस्कार डॉक्टर नमश्कार, कैसे हैं अप्रियांकर जी और कैसे हैं हमारे दर्शक, हमारे शोता इनके साथ जूड़ने में बहुत अच्छा लगता है जी हैं और आप खुद न से रूबरू होंगे तो आप खुद जान सकते हैं और अब उनको भी जोड लेते हैं, फोन लाइन हैं हमारी हैस्टेक आसके यायार के जर्ये सवाल पोस्ट कर सकते हैं डॉक्टर अवधेश अनलोक का दूसा सप्था शुरू हो गया आज धार मिक्सल, कार्याले, शॉपिंग मॉल, रेस्टरा खोल दिये गए हैं तो जिस तरह से सडकों पर अब एकदम से भी नजर आने लगी है तो क्या समझें कि लोग घरों में रह रहकर उप्टा गए थे या कोरोना के भय पर जीत हासल कर ली है प्रेंकर जी जैसा आपने कहा कि हम अनलोक के वे फेज में शुरू हो गए हैं तो मेरे ख्यास से अनलोट होना चाहिए जो जो चीजें हमारी जीवन में अच्छी नहीं थी उन से हमें अनलोक होना है जो जो कमня हमारी थी सास्थे के लिए सच्छता के लिए और एक दूसरे के साथ संबंधों के लिए जो की काफी हद तक और कुछ प्रोग्राम से चर्चा भी की कि किस परकार से लोगों को उस दिखर में मुश्किल आई लेकिन जैसे आपने कहा कि सड़क पे, ट्रेस्टरों में, आफिसे में एक तरह से लोगों का जाना शुरू हो गया है मुझान पता ही, मैं जैसे बहुत समय से लोग सोचने थे कि क्या यही जिन्दगी है चार दिवारी क्योंकि हमसे पहले हमने एक बहुत उन्मुक्त जीवन को जिया है लेकिन एक यहां पर बहुत बड़े इंपोर्टन चीज आएगी कि अगर हमने लॉगडाउन से कुछ नहीं सीखा तो फिर यह सारा का सारा जो कुछ भी हुआ वो बरबाद हो गया एक पुरानी गीत की पंक्ती है हमें उन राहों पर चलना है जहां गिरना और संभलना है तो हम गिरे तो सही कई तरह हैं इससे चाहे वो एकोनॉमिकल ही हो चाहे स्वास्ते के बारे में हो लेकिन हम उठे भी उस तरह हैं हमने बहुत अच्छी अच्छी चीज़ें भी देखीं कि लोग एक दूसरे की मदद करने के लिए सामने आए लोग ने ये भी सीखा कि किस प्रकार से हम कम में जी सकते हैं किस प्रकार से हमें अपने जीवन में कुछ न कुछ पूंजी कुछ न कुछ चीज़ें संभाल के रखनी चाहिए सेविंग्स होनी चाहिए ये भी समझ में आया कि रिष्टे कितने महत्पून है लेकिन अगर हम एक तंप पहले आज चे तीन महें में चले जाएंगे और सिरफ वही होगा सड़कों पे बेहाल एक दूसरे को नीचा दिखाने के लिए पीछे छोड़ने के लिए और वही आफिसेज में होगा तो फिर वो अन्लॉक नहीं होगा फिर वो फोर्स लॉक्टाउन होगा अपने विचारों के साथ दूसरों के उपर ठोप कर तो मेरा क्याल है कि कम से कम हम सब उस चीज से बच पाएंगे क्योंकि यहां पर बहुत बड़ी इंपॉर्टन चीज़े भी हो रही है कि जहां पर अप अलॉक्टाउन के बाद लेकिन हमारे नंबर ऑफ केस्स खतर नहीं हुए हैं बढ़ रहे हैं काफी हैं इस समय और यहां पर अगर हमने जितनी भी धाई महीने के लिए तीन मेहने के लिए एहत्याद जो है जो बरती जो बार बार हाथ धोने की आद़त डाली मुपे मास्ट लगाने की आद़त डाली अब अगर वही मोटर साइकल पे इन तिन लोग और गाडियों में छेचे लोग और एक के साथ दूसरे सटे हुए बोहना शुरू हो जाएगा तो जो जो हमने पाया है उस अब हम खो देखे बिल्कुल सही का डॉक्टर आपने तो हमें साफधानिया जो हमें सीका है उसको बरकरार रखना है और जैसे आप कह रहे हैं कि आंकडों में कमी नहीं आरी क्योंकि आज ही दिल्ली के स्वास्य मंत्री ने कहा है कि दो सब्ताबात कोरोना के मामले दोगुने हो जाएंगे और देश भर में अगर आंकरे देखे तो पिछले पांच दिन में लगपक पचास अजार मामले आए हैं अलाकि रिकावरी रेट भी लगपक आधा ही है और तालिस दुशंबलाव से ज्यादा ही है ज़र अभी यह आकरे कही न कहीं मन में डर तो पैदा करते ही हैं उसको निकलने नहीं देते तो ऐसे में क्या किया जाए देखें डर उन लोगों के लिए जिन लोगों को किसी खास और यह बात पूरी तरह से clear है वृल ओवर दो ज़ाँ क्याओं कि एक। रोग से लड़ने की शंता उनकी कम हो जाती है, तो उन लोगों को जरूर दिहान रखना चाहिए, डरना नहीं, डरने से कई बार क्या होता है कि समाज की कई और तरहें की कुरूईतियां जो हैं, वो निकल के आ जाती है, स्टिग्मा होना शुरू हो जाता है, लोग इसी कारण से, क्योंकि उन्हें डर होता है कि दूसरे उनने का तरस्कार करेंगे, वो आगे आके ना अपने बारे में बताते हैं और उनकी वज़े से, और लोग भी उसकी वज़े से पीडित हो सकते हैं, तो दरने की जरूरत नहीं है अगर आप पहतियात बरत रहें, अगर आप ये ध कि जिसमेंगर सिम्टम आए भी तो उसका इलाज है, कई ऐसी बिमारिया हैं जिनने की इससे ज़्यादा भी भी प्यांकर रूप से सिम्टम्स होते हैं, तो इसमें डरने की जरूरत नहीं है, लेकिन अनफॉर्शनेंटली हम क्या देख रहे हैं कि या तो लोग इसे बहुत ह तो बना देते हैं, उसकी वज़े से कोई आथियात नहीं बरते, या दूसरी तरफ वो लोग हैं जो पूरी तरह से डर रही हैं, किसी को अपने घर में नहीं आने देते, चाहिए उसमें मास्ट भी डाला हो, चाहिए उससे डिस्टेंस भी बना हो, और उसकी वज़े से ना उनके पास कोई आता है ना वो कहीं जाते हैं और अगर उने कोई प्राब्लम भी है कोई ब्रॉमारी भी है तब भी दूसरे से डिसकस नहीं करते हैं तो इसमें बीच का रास्ता जैसे जीवन में भी हमेशा बीच का रास्ता बहुत अच्छा रहता है तो दिना डरे लेकिन इस तौरान में हम सबसे जाए तो हमें अशली धाइस महीने का पीरड जो है नो कहुंआ जैसे पिक्चर का ट्रेलर होता ना अब ये ट्रेलर था हम इन धाइस महीन को में वो सारी अच्छी चीए तो सब्सक्राइब के लिए तरफ कोरोना से आले हाले समय में भी हम ए नए समाज की रशना कर पाएंगे बिन भाएंगे जी और डॉक्टर हमारे साथ हमारे पहले शोता जुड़ गें है राइपूर से विजय जी अलो अलो नमस्कार नमस्कार में जी स्वागत है कारिक्रम में सवाल पूछें मेडम हमारे हां तो कोरोना विस्पोफ हो गया पूरे देजवन है हाला मली सरकार अपनी पूछें सब्सक्तार यह अलग बात है लिगिन उतों एविदेश है ना उत्ती स्राया में हाला तो डाक्टर साब की मेरा द्वर जो किस्टन है जी तो देखिए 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 ने खुद जो माइकाल जे रियान जो है उनके एगिटेटेटेटर उन्होंने खुद काहा था अभी माहिन अबर पहले कि कोरोना वाइरस को आप यह संदर में लीजिए जी तो आपने बहुत कॉम्प्लिकेटेड कुछन पूछा लेकिन मैं जो कि मेडिकली बहुत इसमें गुतिया है लेकिन मैं आपको उसका एक जो की नॉर्मल भाषा में सब लोग समझ सके उस प्रकार से जवाब देना चाहूंगा दिखे कोई भी जब बिमारी किसी भी समाज में आती है तो वो पूरी तरह से खत्म नहीं हो स्माल पॉक्स के इलावा कोई भी ऐसी बिमारी नहीं है जिसको हम कहें कि पूरे विश्व से वो हमेशा के लिए खत्म हो गया कहीं न कहीं थोड़े कवों में वो चलता रहता अगर एक कम्यूनिटी की टोटल इम्मूनिटी खम हो जाती है या वो एक नए रूप में आता है जिसमें कि उसका स्टक्चर बदल जाता है तो जिस तरी से हमारी बॉड़ी ने उसके लिए अपनी इम्मूनिट बोलते हैं तो उसमें कमी आने की वज़े से वो फिर से आ सकता है और इसी लिए हमें हमेशा सतरक रहने की जुरत बढ़ती है और आम तर पर अगर आप देखेंगे तो ये केसे सब बढ़ते हैं जिसके जब कि हम प्रिवेंशन के जो तरीके हैं उनको अपनाना बंद कर देत कम हो जाती है चाहे वो और किसी बिमारी की वज़े से हो चाहे अगर हम अपने शरीर का दुरूप यो कर रहे हैं निशीले पदार्तों से उसकी वज़े से हो या अगर बहुत ज़्यादा तनाव है उस तरहें का जीवन आप अगर जी रहे हैं तो तनाव की वज़े से भी हम लोग रिकावर कर रहे हैं, करीबन 50% लोग हैं जो रिकावर कर चुके, क्योंकि उनमें इम्मुनिटी बढ़ने शिरू हो गई, और नए केसिस हैं, जो कि एक एक जगा से चाहे वो कुछ क्राइसिस रहे, कुछ समूह थे, फिर उसके बाद कुछ लोग जो एक जगा से दूसर जगा गए, या वो जो एसिम्टोमेटिक कैसिस से उनके बारे में पता नहीं लगता था, और उनकी वज़े से, और अब खास तोर पे जब की हर चीज थोड़ी-थोड़ी करके खुल रही है, तो अगर हम वो एहतियात नहीं बढ़ते, तो उस वज़े से वो नंबर्स जाते हैं, लेकिन समय के साथ साथ इम्म्यूनिटी आ जाती है, और उसके बाद वो शान्त होनी शुरू हो जाती है, कुछ अगर नई चीज़ें में शुरुआत ना हो, नए नंबर्स में शुरुआत ना हो, या मौसम ना बदले, या वारेस का निया रूप ना देखनी को म जहां तक रही बाद दूसरे आपके प्रश्ट की कि वो लोग पॉजिटिव थे, फिर नेगेटिव हुए और फिर उसके बाद पॉजिटिव हो गड़े, देखें उसके बारे में अभी क्लारिटी नहीं है पूरी तरह से, क्योंकि ये भी देखा गया है कि शायद उनमें द अच्छर थोड़ा सा बदल देता है और उसकी वज़े से क्योंकि उस वाइरस से नए वाइरस से लड़ने की शम्ताव स्वक्ति में नहीं होती, लेकिन बाइनलार्ज जो अच्छी बात ये है कि आल्रेडी जहां पे हम देखते हैं कि करीबन पचास लाख ऐसे लोग हैं जो कि all over the world इस चीज़ से पेडित हो हैं लेकिन ऐसे केसे बहुत बहुत कम हैं जिनको एक बाद ठीक होने के बाद फिर से ही अटायक आया है और शायद वो अच्छी बात इसलिए भी है तो कि इसका है मतलगा है कि एक बार जब किसी रख्ती की इम्मुनिटी इन जनरल करोना वा कि इसलिए थोड़े बहुत जो हैं उनसे भी लड़ सकता और वैसे देखा जाए तो करोना वायरिस जैसा अब है वैसा हमचास नहीं था पहले भी करोना वायरिस आये थे उनका स्ट्रक्चर अलग था हमारे शरीर में हमारे समाज में उनकी इम्मुनिटी बढ़ी फिर वो ज समाज में इसकी इम्मुनिटी बढ़ जाएगी जब बढ़ जाएगी तो एकका दुक का शाइद केसे होंगे जहां पर कि फिर से उनको इस चीज में उस चीज का वो शिकार होंगे बट अदर्वाइस ऐसा नहीं जी हां तो अभी बाएं लाज आपको अपनी इम्मुनिटी अपनी रोग प्रती रोधक्षमता स्ट्रॉंग रखनी हैं बजबूत रखनी हैं एक और शोता मध्य प्रदेश के रीवा से चुड़े हैं राम जी गर्ग हलो रिवा स्ट्रदेश से बोल रहा हूं राम जी गर्गे नमस्कार जी विडम जी धी थीये हमारा ये थे स्ट्कन है की जैसे छोबारा बढम जाथ द्रॉनका के अपनी रोग पत्लों था कि बढ़हा prohib es. प्ले तूराह हमारा और है जी कि जैसे मान लिए हम थोड़ा नोट लेने देने का काम करता हूं तो इसके लिए मान लिए सेने टाइजर कितने धंटे में लगाया जाए बार बार हाथ में जी पहली बात चापने कही कि अब काच्वारा बादाम और इस तरह से और कई चीजें जो सरकार के दोरा अगर आप आयूश मंतराले की वेबसाइट है उस पे जाएं तो अलग लग पैथीज में जिसमें की पांच पैथीज होती हैं बड़ आयरवेदा, योगा, युनानी, सिद्धा और होमपैथी इसमें जिनमें की अलग लग तरीके हैं अपनी रोप, पतिशो शम्ता को बढ़ाने के और उसमें खासतर से गिलाए, तुलसी, दालचीनी, लांग, इनके प्रियोक की भी बात कही हैं, देखें ये ऐसी चीजें हैं जिनकों की सही रूप से अगर लिया जाएं और नॉर्मल मातरा में लिया जाएं अफॉर्चनेटली कई वर क्या होता है क रिक्ती ये सोचके कि जितना ज्यादा खालें के उतना अच्छा होगा और वो बहुत ज्यादा सेवन किसी चीज का करना शुरू कर देते और वो बात उल्टी पड़ जाती है, तो वैले इस तरीक से कई बार बनाएं बताय जाता है कि काड़ा कैसे बनाएं पही रूप से, या अगर आप थोड़ी थोड़ी मातरा में इनको गरम पानी में डालके पीते हैं, तो उससे आपकी प्रतिरोज शंता बढ़ती है, उसी के साथ साथ, अगर आप अच्छी नीद लेते हैं, अगर आपको जो दूसरी बिमारिया हैं अगर कोई, चाहे वो डायप्टीज की हो या वो blood pressure की हो, अगर आप उसको control में रखते हैं, सिरफ बिमारी होने की कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन अगर बिमारी control में है, तो आप safe हैं, तो अगर आप उसका ध्यान रखते हैं, तो इन चीजों को ज़रूर लें, वो आप के लिए अच्छा ही रहेगा, और फिर प कब दूसरा सवाल था कि जैसे नोट गिनने की बात है पर वो एक छोटा सा मजाग था आपके साथ बहुत इसके बारे में शोध हुई है सिर्फ नोट गिनना है नहीं कि किस चीज़ को हम चूएं कितनी देर तक उसके वारस रहता है वगरा वगरा कुछ ऐसी चीज़े हैं जिन पर अगर हम सैनेटाइजर करेंगे जैसे कुछ पेपर्स हैं खास इंपॉर्टेंट और उन पर स्याही है और सैनेटाइजर अगर उस पर चला जाए तो खराब कर देगा उसी तरह से अगर नोट है तो उसको वो खराब कर देगा उसके दो तरीके किये जा सकते हैं आज की समय में जितनी शोध हुई असके साथ से क्या आप लव्ज डालके उनको गिने और गिनने के बाद उनको साइड पे रखते और करीबन 24 घंटे और 48 घंटे अगर आप उनको साइड पे रख पाएंगे कई लोग हैं जिनका की इस तरह का काम है कि एक तरफ से लोट लिया दूसरी तरफ से दे दिया तो वो सर्कुलेक्ट हो सकता है लेकिन एक उसमें बहुत बड़ी कुश्कवरी ये भी है कि इस तरह से लोगों में संक्रमन पाया गया इस तरह से संक्रमन बहुत लोगों में फैल गया ऐसी कोई कहीं से भी रिपोर्ट्स नहीं आई है ये चीज तरफ एतियाग के लिए है और अगर आपने नोटों को गिना है तो आप खास तारते अपने मुह के उपर नाख में या आख में हाथ को ना लगाए और आप लवस डाल के कर रहे हैं और मुह पे आप मैस्क डाला हुआ है ताहिं मास्क इरफ उस बचाने के लिए कैम अपने से भी बचाने के लिए थाटिए ह हमारे और उनमेगे किसी तरह के जंच है तो वह हमारे आंक्र नाख या मूह तक ना जाए तो अगर आप उस्терес से या नब तुछा सकते हैं तो आपको इस चीज़ों जब परिशान निवे हैं तो राम ची आप बे हिचक आप इन सुझायों के साथ अपने नोट आ रहा हम से गिन सकते हैं भार में इसे जुड़े हैं क्रिशन हं जी हलो कि अलो, नमस्कार. नमस्कार. नमस्कार, मैं खिसंग बोरां. दोर्ज Bis합니다, नमस्कार? जी, नमस्कार. कवाल पुछें. मैं किसंग बोराया ह। मैं जैते हुआ में किसंग भीन का ताला शोट अच्रीन ऑठर्मोने जीरें? मैं यह पूछना चाहते हैं जो आप हमेशा ध्यान में रखें पहली चीज अगर आप आजकर डिस्पोजबल गलव आते हैं महंगे नहीं होते हैं एक जोड़ी वैसे गलव जो की एक ही बार के लिए इस्तेमाल किया जाना चाहिए वो पार्ट से साथ रुपे में आ जाते हैं अगर आप उससे पाइदा यह होता है कि आप दो को मान लीजिए वो हैंडल पकड़ना है आप सीट को छू रहे हैं तो आपके हाथ से वो जर्म्स आपके मूँ तक नहीं पहुंचेगी दूसरा मास्क हमेशा डालें क्योंकि मास्क से आप अपने आपको तो बचा ही रहे हैं क्योंकि दूसरों से आपके जम्स निया रहे हैं आप दूसरों को भी बचा रहे हैं तीसरा जहां तक हो सके मान लीजिए आप किसी बस में चड़ रहे हैं और मालूम है कि 15 मिनिट में दूसरी बस आजाएगी और इसमें बहुत ही बी रहे एक दम खचा खच भरी हुई है तो आप उसे अवोइड कर आप दूसरी बस में जिसमें की पूरा सा लोगों में आप उसमें डिस्टेंस हो एक दूसरे से दूरी बनी हुई हो वो अगर आप करते हैं और फिर आने के बाद कपड़ों को अलग रखते हैं नहा लें और खासतार पर साबून लगाकर क्योंकि साबून लगाते ही 20 सेकेंड के अंदर वो वायरिस पूरी तरह से खतम हो जाता है और बाहर से जब भी आप आएं तो दूसरे किसी घरवाले वेक्ति को चूना या दूसरे किस बहुत पात पैठना उससे पहले आप नहा दो लें तो और उसके बाद घर में आएं या दूसरों से बात तभी करें जब आप नहा दो चुके हों ताकि बाहर के वारिस आपको औ को बढ़ाने के लिए आज की समय में गर्मी बहुत हो रखी है पानी जरूर पीए और पानी अगर नॉर्मल टेंपरेचर का पी सकते हैं तो जादा अच्छा है जादा से अगरा पीए और गरम पानी भी आप दिन में ले सकते हैं या ग्रीन टी या हरी चाय जिसको बोलते हैं वो भी इसके लिए बहुत अच्छी सिर्थ होती है तो अगर आप इन चीजों का ध्यान रखते हैं और अगर आपको तीन-चार चीजे करनी हैं तो एक बार में करने की कोशिश करें बार-बार चोटी-चोटी चीज के लिए ना जाए तो अगर आप यह प्रैनिंग करते हैं उसको हाथ को भी देखे अगर गलव जैसे आपने बहुत सही बात कहीं करी कि गलव जो है और अच्छी मास्क उसको सही पहनने का तरीका यही है कि अगर आपने मास्क को डाला हुआ है तो उसको अपने हाथ से बार-बार उतारे नहीं, खुजलाएं नहीं और गलव के साथ तो खास तोर पर अगर बहुत जरूरी भी है तो गलव्स की जो अपना हाथ है उसकी पिछली साइड जो है जो कि किसी भी चीज को टच नहीं की होगी उसको कोशिश करें कि उसी से करें बट कोशिश यही होनी चाहिए कि हाथों के दोरा मास्क के अंदर भी आपके मुझ ना कर आख को आप अपने हाथ से टच ना करें जी एक और शोता जुड़े है रिशी पाल जी मुझफफर नगर से हलो हलो रिशी जी नमस्कार रिशी जी नमस्कार जी स्वागत है कारेक्षम में आपका सवाल क्या है यह सवाल यह है जी यह बताओ कोल्डिंग वज़ाबर पी सकते हैं नहीं गर्मिया है तो जाहिकी बात है कि कुछ देखे कोल्डिंग आप जरूर पी लसी निम्बू पानी जैसे शेरों में कई बार नहीं मिलती लेकिन अंदर तो कांजी और इस तरह की चीजें भी आजकल बहुत घरों में बंती होंगी उनको पीना बहुत अच्छा है लेकिन कोल् करशा पी रहे हैं उसके तो वैसे भी शूगर होती है और वो उसके अंदर ग्यास पहुत होती है तो उनका फायदा नहीं है लेकिन कई सब्सक्राइब लेकर और जो घरों में हमारे और नेचरल तरीके से अगर आप उन चीजों को लेते हैं तो आप वेमारे से लड़ने की ताकत पतिरों शंता जो है वो बड़ती है जी हमारे ट्वीटर पर भी एक सवाल आये हमारे एकशोता का कि उन्होंने पूछा है कि सबस्यों सेप़ी कोरोना से संक्रमित होने का कि सबस्यों से कोरोना अपन्याप पैलने का कोई चांस नहीं यह मान लिजिए किसी जगह से और ये सिरफ स्थेरोटिकल बात है ता भी बात है कि वहां लीजे एक वक्ती संक्रमित है और वो वहां सब्जी खरीद में आया इसमें खांसी की सब्जी पर वो किटानों गिर गए फिर दूसरे वक्ती ने उनको टच किया फिर अपने मूँ को टच किया ऐसा बहुत-बहुत कम होता लेकिन एहतियात के रूप मे साबुन से दो दे उसके बाद सब्जियां जो हैं उनको अच्छी तरह से पानी में विगो दे कुछ तेर के लिए 15 मिनेट से 30 मिन तक अगर हो सके तो थोड़ा साबस में नमक टाल दे उससे भी पिटानों मल जाते हैं और उसके बाद उस पानी को वहां से हटा दे सब्जी क भेवीत हो रखे हैं और सारा दिन बस यही सोचते रहते हैं कि किस चीज से बिमारी हुई है किस चीज से बिमारी हो सकती है अगर आप मोटे मोटे पार पर टीन चीजों का मुझ पर मास्क लोगों से दूरी मनों में दूरी नहीं लेकिन शारीजिक रूप से दूरी और अप को साफ रखना साबון के द्वारा जहां तक हो सके वो बहुत बहुत बैटर है compared to अगर हम उसको अनिटाइजर से साफ करते हैं लेकिन अगर ताबो न ना हो सके तो अनिटाइजर से साफ कर सके और अगर बाहर की चीजों को बहुत टच करने की ज़रूत होती है तो ग्लव्स डालके करें और ग्लव्स को इसके बाद फूंगे तो अगर आप इन चीज़ों का ध्यान रखेंगे तो जितना हम डर रहे हैं वो डरने की जुरूरत नहीं रहे जी डॉक्टर आपने जैसे शुरुवात में बात की थी एक स्टिग्मा अब जैसे कई लोग ठीक भी होते हैं स्वस्थ होकर भी आ जाते हैं पर फिर भी लोग उनसे बचते हैं हर चीज में जो स्टिग्मा लगाने की हमारी प्रवृत्ती है इसके पीछे क्या मान सकता है और 30 सेकिंड है मेरे पास दॉक्टर आप पर जवाद लेकिन मान सकता तो यही है कि लोगों को डर है कि हमें न लग जाए हैं लेकिन ये बात को अगर हम ध्यान में लखें कि अगर हम किसी पर उस तरह का कलंक लगा रहे हैं तो शायद दूसरा विक्ति जिसको हो चुका है संक्र में वो बताए नहीं और उस कारण से आपको विवारी हो तो अगर किसी को है उसकी मदद करें उसको एकसेप्ट करें जो सही इलाज है वो जरूर करें लेकिन उससे अपने परिवार और जीवन और समाज का हिस्सा जरूर बने रहने के तभी हम इस चीज से लड़ पाएंगे वज़ा हम आपस में लड़ेंगे और कोरोना जीचा बिलकुल हमें आपस में नहीं लड़ना कोरोना को हराना है और एक जुट होकर ही सावधानिया बरत कर ही हम इससे जीच सकते हैं बहुत शुक्रिया डॉक्टर कारिक्रम में हिस्सा लेने के लिए अपने शोताओं का भी अबहार जक्त करते हैं प्रियंका अरोडा को दीजे अनुमती नमस्कार COVID-19 विशेश कारिक्रम के अंतरगत अभी आप सुन रहे थे कोरोना वाइरस संक्रमन की वर्तमान इस्थिती पर चर्चा जिसे प्रसुत कर रही थी आकाशवानी समवादाता प्रियंका अरोडा इस कारिक्रम में आमंतरित स्वास्थे विशेश अग्य थे डॉक्टर अवध कर सकते हैं पता है airnsdtalks at gmail.com ये कारिक्रम फिर से सुनने के लिए लॉग आन करें हमारी वेबसाइट news on air.com